आज बात करेंगे कि क्या है डिजिटल की पावर, कैसे हम डिजिटल प्लाटफॉर्म के बारे में बहुत कुछ सीख सकते हैं, समझ सकते हैं, अपने बिजनस में, अपने प्रोफेशन में, या अपनी सोशल लाइफ में, या अपनी कम्यूनिटी में किस तरह से इसका इस्तिमा का इस्तिमाल करते हैं, मतलब जब ये बात कमपनीज और कॉर्परेट्स को समझ में आई, तो वो समझ गए, कि अपने प्रोड़क्ट या सर्विसेज को लेकर, हमें फेस्बुक पर जाना चाहिए, और फेस्बुक एक एडवर्टाइज का, बहुत बड़ा प्लैटफॉर्म बन गया, और ना केवल फेस्बुक पर हम सोशिल मीडिया के डिफरेंट डिफरेंट प्लैटफॉर्म को देखें, तो ट्विटर है, लिंक्डिन है, इंस्टाग्राम है, अगर बात करें ट्विटर की तो 50 मिलियन ट्वीट्स पर डे शेयर होते हैं, इसका मतलब एक सैकिंड में 600 से ज़्यादा ट्वीट्स शेयर हो जाते हैं, ना केवल हम सोशिल मीडिया की बात करें, आज लोग शादी करने के लिए भी सोशिल मीडिया प्लैटफॉर्म का इस्तिमाल करते हैं, बहुत सारे लोग कई लव स्टोरी में ऐसा दिखा गया, कि वो लोग फेस्बुक पर मिले, एक दुसरे को जाना, और बाद में उनकी शादी हो गई, एक बात मैं आपको यहां कहना चाहता हूँ, यूएस जैसे देश में आठ में से एक कपल ऑनलाइन मिलता है, सोशिल मीडिया साइट के जरीए और शादी कर लेता है, इंडिया में इसको एक अपॉर्चिनिट जीवनसाथी.com, ऐसे बहुत सारे प्रैटफॉर्म त्यार हुए, जहां पर एक नए बिजनस की संभावना पैदा हुई, गूगल की अगर मैं बात कुरूं तो 2.7 बिलियन सर्चिज पर सेकिंड गूगल पर होती है, मतला इतना सर्च गूगल पर किया जाता है चीज़ों को कि गूगल एक औरगैनिक वर्ड बन गया है सर्चिज के लिए, अब करना क्या है, मैं एक बात यहां विशेस आपको बताना चाता हूँ, कि गूगल पर जब कोई भी व्यक्ति कुछ भी सर्च करता है, तो सर्च करते समय वो सबसे पहले कीवर्ड टाइप करता है, मैं example गू लेकिन अगर आप नोटिस करें तो इसके अलावा बहुत सारे इमेजिस आपको दिखाई देंगे, जिसका उन चीजों से कोई लिन देना नहीं है, मतलब आपने सर्च की वाच, हो सकता है आपको एक अच्छी डेस्टिनेशन दिखाई दे, हो सकता आपको कोई पिक्निक इस रोलेक्स वाच और ब्रैंड अमेजडर रोलेक्स इज अभिशेक बच्चन तो अभिशेक बच्चन का इमेज भी वहां पर शो रहा है, इसका मतलब जैसे कीवर्ड का आप इस्तिमाल करेंगे वैसे सर्च में आप आगे बढ़ते चले जाएंगे, कौन-कौन से सी चीज देजें, जो सोशल मीडिया नेटवोरक में शामिल होती है. तो सबसे पहली बात हãy शोचल मीडिया नेटवरक क्रियेशन कि आप अपना नेटवर्क शोशल मीडिया पर कैसे बनाते हैं अब यह फित्यावंच तो बहुत सारा लोग बना लेते हैं, लेकिन वह बहूँ नहीं बनाए जाएं, followers के साथ साथ like कैसे बढ़ाए जाएं, subscriber कैसे बढ़ाए जाएं, comments कैसे बढ़ाए जाएं, मतलब लोगों के साथ कुछ ऐसा हमें करना होगा कि उनकी engaging activity बढ़ जाएं, जितना ज्यादा लोग आपके वीडियो पर, आपके content पर, आपकी images पर, आपके posts पर engage होगे उतना ज्यादा social media creation बेतर तरीके से आपका होता जाएगा, अब social media platform पर जब भी हम कोई चीज़ पोस्ट करते हैं, important बात क्या है, कि उस image के साथ में आप क्या content लिखते हैं, उस पर depend करता है, कि आप अपनी post को कहां कहां तक लोगों को दिखा सकते हैं, तो इंपोस्ट जहां जहां पर उसके बारे में जो भी information होती है, उस सारी information कोई कठा करता है, और वो information आपको show करता है, आप जो post डालते हैं, वो search engine optimization की वज़ा से searches में आती है, अब search engine optimization क्या है, आप जब भी कोई content post करते हैं, तो उसमें ऐसे keyword का इस्तिमाल किया जाता है, कि जो keyword लोग search करत तो आपने जब अपनी images के साथ उस तरह का content लिखा होगा, तो वो show हो जाए, social media platform पर account create करना एक बात है, लेकिन उनको इस तरीके से optimize करना, कि लोगों तक उसकी जानकारी पहुँचे, जड़ा से लोग उसको देखें, लोगों के platform पर वो show करे, for example आपने को Facebook post डाला है, तो पोस्ट, Facebook show करे, उन लोगों को जो आपको नहीं जानते, social media optimization में आता है, social media marketing, ज़रूर ही नहीं है कि आपको content based काम करें, तभी सब कुछ होगा, SEO करें, तभी सब कुछ होगा, social media optimization करें, तभी सब कुछ होगा, आप social media platform को paid marketing के जरीए भी, अपने brand, अपने product, या अपनी services को logo तक पहुचा सकते हैं, अब ये paid promotion कैसे होती है, इसके लिए आपको क्या करना है, social media के जितने accounts हैं, उन सभी पर, अपने ad accounts कोलने हैं, या जैसे facebook marketing करते हैं, तो facebook का ad manager account है, वो हमें खोलना है, वहाँ पर सारी information feed करनी है, और आप अपने budget के हिसाब से decide करें, कि आप कितना budget, अपने product को या अपने brand को advertise करने के लिए खर्च कर सकते हैं, नेक्स जो चीज़ है वो है PPC, आप लोगोंने बहुत सुना होगा PPC, PPC, क्या होता है PPC, PPC मतलब pay per click, आज Google जैसा platform कहता है, कि यदि आपके, आपके कोई भी product है, या आपके service है, या आप अपने आपको advertise करना चाते हैं, आप हजारों लाखों करोडों लोगों तक पहुँचना चाते हैं, तो pay per click के माधियम से भी आप अपने brand को, अपने product को या अपनी service को advertise कर सकते हैं, वहाँ पर जरूरत है Google AdWord account खोलने की, Google आपको एक permission देता है कि आप AdWord account खोलें, और उस AdWord account के माधियम से Lead Generation के लिए बड़ा important role play करता है pay per click, आप pay per click के अलग-अलग उदेश ये होते हैं, suppose आपने अपना कोई video बनाया है, उसको promote करना है, तो आपका वीडियो का views लेकर आएगा, आपको उस वीडियो का advertise करना, information लोगों तक पहुचानी है, तब भी आप pay per click के माधियम से लोगों को information पहुचा सकते हैं, या आपको lead generation करना है, आप lead generation का मतलब क्या है, Google आपके उस advertise को लोगों को दिखाएगा, आपने जो advertisement post किया है, उसको लोगों को show करेगा, और जितने लोग उसमें interest रखेंगे, वो click करेंगे और अपनी information आपके पास बेजेंगे, वो pay per click होता है, fine, इ if you can write good content, go to the blogger sites, जहां पर आपना blog बनाएं, और ad के माध्यम से आप अच्छा पैसा कमा सकते हैं, ठीक उस तरह से ad word और adsense होता है, अब इदेखो ad word और adsense में थोड़ा सा differentiation है, ad word का मतलब है कि आप अपने आपको advertise करने के लिए Google को pay करने हैं, जबकि adsense का मतलब है, Google आपके आपने देखा YouTube account बनाना तो free है, उस पर वीडियो पोस्ट करना भी free है, लेकिन उस वीडियो को जब लोग देखेंगे, तो उस पर एक advertisement आएगा, अगर आपने Google adsense account monetization on किया हुआ है, तो उस पर advertisement आएगा और उस advertisement के माध्यम से, आप अपने जितना भी revenue generate करेगा Google, YouTube वो के साथ share करेगा AdSense के माध्यम से, आज जितने भी YouTubers हैं, बहुत सारे लोग तो professionally YouTuber के रूप में काम करें, मैं एक example यहाँ पर आपको बताता हूँ, राजिस्थान की एक महिला थी, वो बहुत अच्छा खाना बनाती थी, अच्छा बोल नहीं पाती थी, अच्छी personality नहीं थी, तो उसको लगा कि अगर मैं खाने की वीडियो रिकॉर्ड करके भी डालने लग जाओं तो लोग देखना शुरू कर देंगे, उसका उदेश्य कहीं भी पैसा कमाना नहीं था, उसने तो केवल अच्छे खाने के व्यंजन बनाने की जो recipes हैं, उनको phone से record किया और YouTube पर डाल द आज उस चैनल पर लगबग 5 मिलियन सदा सब्सक्राइबर हैं और हर वीडियो 5 मिलियन, 8 मिलियन, 10 मिलियन तक पहुंचती है, और YouTube की earning पता है कितनी है, 4-5 लाक रुपी पर मन्त, और यह तो रही जो YouTube से direct earning आती है, खाली earning YouTube से नहीं आती है, यूट्यूब पर जब आफेमस करना चाहती है, अपने product की information लोगों तक पहुंचाना चाहती है, तो वो hire करते हैं, या हम लोगों के साथ collaboration करते हैं, जहां पर वो हमें pay करते हैं, और हम उनके product को advertise करते हैं, तो Google Adsense के माधियम से अपना business develop किया सकता है, अच्छा पैसा कमाया सकता है, content writing, अगर आप अच्छ revenue, generate होने वाला है, और कई बार तो अच्छा content भिकता भी है, अब important बात एक और है कि जो content आप लिखते हैं, चाहे वो blogs के रूप में हो, चाहे आर्टिकल के रूप में हो, website पर लिखे हो content के रूप में हो, जो press releases होती हैं, उनके लिए content हो, अगर आप अच्छा content लिखते हैं, तो दुनिया आपका content खरीदने के लिए तैयार है, जरूरत है, तो सही technique and method को समझने की, अब यहाँ पर यह नहीं चलता कि आपने Google से कोई content उठाया, उसको copy किया, और copy करके वहाँ डाल दिया, Google को पता लग जाता है कि यह content already Google platform पर है, और इस website पर है, और यहाँ से आपने copy किया है, तो content जो अगर copy उसको unique कैसे बनाए जाए, यह भी technique हम लोग सीखते है हमारे पूरे complete segment में, fine, adsense account कैसे बनाना है, adsense पर कैसे काम करना है, adsense account बनाने के बाद किस तरह की activity करनी है, तक ही जरसा लोगों तक आप पहुंच सके है, और important बात अगर आपका कोई product है या classified websites बन चुकी है, जहाँ आपके किसी भी तरह का business हो, जैसे B2B, business with business, मतलब जहाँ पर आप supporting industry के लिए product बनाते हैं, business with client, जहाँ आप direct end user के लिए product बनाते हैं, B2G, business with government, सरकार के लिए आपको product बनाते हैं, और ध्यान रखिए हर वो समान जो आप बनाते हैं, वो सरकार B2E, business with e-commerce industry, जैसे आप e-commerce industry के हैं, जरूरी नहीं कि हर व्यक्ति अपनी खुद की website develop करेगा, तभी वो e-commerce में काम कर पाएगा, अपनी e-commerce website बनाने का मतलब है, एक बहुत बड़े समुद्र में छोटी सी कष्टी को उतार देना, तो जरूरत क्या है, छोटी सी कष्टी ना उतार कर आप बने बनाए बड़े बड़े जहाजों में अपना माल लोड करें और बेचना शुरू करें, जैसे Amazon, तो Amazon पर आप seller account बना सकते हैं, फ्लिप कार्ट, इस पर आप seller account बना सकते हैं, ये वो companies हैं, जो आपको एक platform देती हैं, कि आप अपने product को बेचने के लिए हमा इसके लबा, MSME का platform है, इसके लबा, CDB का platform है, अगर आप इस तरह के काम करते हैं, जहां होटल इंडस्ट्री से related हैं, तो OEO rooms है, इसके लबा, Make My Trip है, ये वो sites हैं, जहां पर आप काम कर सकते हैं, B2B अगर काम है, तो India Mart, Trade India, Exporter India, Tender Tiger, Alivaba, ये सारी वो sites हैं, जहां से आप अ आपके brand की या आपकी services की information लोगों तक पहुंचे, और वो कैसे संबव है, वो संबव है, digital marketing के जरीए, जब हम बात करते हैं, digital platform पर तो वहां पर बहुत सारे लोग अपना digital platform खुद maintain नहीं कर पाते हैं, बहुत सारे celebrities हैं, बहुत सारे professionals हैं, बहुत सारे लोग हैं, जो sole proprietor है या small scale business चलाते हैं, वो अपने आपको social media पर खुद advertise नहीं कर पाते हैं, तो आप agency के रूप में उनकी profile maintenance का काम भी कर से, प्रोफाइल maintenance का मतलब क्या है, उनका सारा का सारा social media handle आप समालेंगे, that is profile maintenance, fine, video submission, आप बहुत सारे लोग अच्छी videos तो बनाते हैं, पर उनको submit करने नहीं आते हैं, उनको video upload करना नहीं आता, तो video की right strategy of uploading क्या होगी, ताकि ज़र सदा views आएं, video को ठीक तरीके से advertise कैसे करना है, video पर content क्या लिखना है, video पर thumbnail क्या लगाना है, ये services बहुत सारे लोग लेते हैं, तो आप ये services देकर भी अच्छा पैसा कमा सकते हैं, image submission, आज बह आपने वाले व्यक्ति को as a individual, as a agency, as a freelancer, अपनी services देकर भी बहुत अच्छा income generate कर सकते हैं, ऐसे URL submission है, URL submission का मतलब हो गया कि बहुत सारे लोग हैं, जिनकी website हैं, जिनकी videos हैं, उनको अलग-अलग platform पर share करना, ताकि आप ज़र सेदा views ले सके हैं, ज़र सेदा अच्छा business generate कर स सकें, या अपने brand को advertise कर सकें, अब अगर आप अच्छे articles लिखते हैं, तो बहुत सारे लोगे जो article लिखते तो हैं, लेकिन कोई पता ही नहीं किस article को advertise कैसे करना है, blog sites, आज बहुत सारी blog sites हैं, आप खुद की blog site develop करके भी अच्छा पैसा generate कर सकते हैं, अभी आपने कुछ द करता था, या लोगों की video record करता था, food blogger ने एक बाबा से मिला, देखा कि धाबा है चोटा सा, और धाबे वो बड़ी सारी problem है, वो कमा नहीं पा रहे हैं, बुजर्ग हो चुके हैं, उसने support किया कि आप लोग आएं, और इस धाबे से खाना खाएं, और देखते ही देखते ह from the blogging sites, लोग blog चला चला कर भी बहुत अच्छा पैसा कमारे है, audio sharing, you can share अगर आपकी अच्छी आवाज है, अच्छा बोल सकते हैं, अच्छा गा सकते हैं, अच्छी comedy कर सकते हैं, अच्छी video record कर सकते हैं, अच्छा audio record कर सकते हैं, तो आप soundcloud, sawan, audio mac, listen me, hear this, headphone, ऐसी बहुत सा लोग अपने आपको advertise कराने के लिए या अपनी छवी को बहुत बहतर बनाने के लिए online reputation management करवाते हैं, यहां मैं एक बात आपको कहना चाता हूँ, online reputation management के system की वज़े से ही हमारे देश के प्रदान मंतरी, येदि कोई गुसा भी होता है तो बोलता नरेंदर मोदी जी, क्यों आपको बाता चला, तो social media platform के जरीए ही इस तरह की activity की जाती है, किसी भी व्यक्ति की online reputation management करना, social media platform का बहुत बड़ा काम है, आज social media platform पर online reputation management करके भी आप as agency, as individual बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हैं, कि मैं आप लोगों को सिखाने वाला हूँ complete digital marketing, complete business digital marketing जिसमें बात करेंगे social media engagement के बारे में, articles के बारे में, social media activity के बारे में, social media creation के बारे में, linkedin है, facebook है, twitter है, instagram है, pin interest है, जीतने भी social media platform है, उन सब के बारे में आप professionally मुझत सीखेंगे, SEO क्या है, SMO क्या है, SMM कैसे करना है, PPC कैसे करना है, अच्छा content कैसे लिखना है, Google Advert account कहें चलाना है, business classified कहें चला है, mobile marketing किस तरह से करनी है, या किसी भी individual की, professional की, political leader की, हमें किस तरह से image, profile maintenance करनी है, brands की कैसे profile maintenance करनी है, blog sites पर कैसे काम करना है, और सबसे important कि social media platform से business generate करने के अलावा, किस तरह से income generate करनी है, friends, social media के अगर हम बात करते हैं, तो आप आज लगबग 7.5 लाग subscriber मेरे YouTube चैनल पर है 40 million से ज़्यादा, 75 million से ज़्यादा मेरे Facebook, YouTube, social handles पर लोगों की viewership है, हम business digital marketing के लिए न, जब lockdown, एक बार lockdown हुआ, उससे पहले एक बार lockdown हुआ, जो first lockdown हुआ था, उसके last day भी, मतलब मैं 2020 की बात कर रहा हूँ, जब lockdown हुआ था, तब भी मेरे offline batches चल रहे थे, लेकिन उसके और जब सब कुछ ठीक होगा, फिर दुबारा offline classes शिरू हो जाएंगे, लेकिन जब तक, मतलब पिछले डेर साल से, हमने online digital marketing को सिखाना शिरू किया, और धीरे धीरे हमारे number of batches बढ़ते गए, offline classes में जो हमारा fee structure था, वो 50,000 था, और उसके बाद उसको जब हम online लेका रहे, क और हम अपनी team से बैट कर बात कर रहे थे, कि भई अब ऐसा क्या करें, कि हम masses तक पहुँच पाएं, देखिए, 50,000 फीना एक ऐसी fee है, जिसको एक ऐसा व्यक्ति दे पाता है, जो अच्छी income generate कर रहा है, या establish है, या उसके पाद 6 पैसे है, या rich community से है, वो लोग इतना पैसा खर्च कर पाती है, तो हमने 25,000 अब online दिया, तो बहुत सार लोगों ने join किया, लेकिन एक बहुत बड़ा ऐसा मास है, जो चीजों को सीखना चाते है, समझना चाता है, लेकि उसके पास ऐसी opportunity नहीं है, तो हम लोग अपनी team के साथ बैट कर रहे थे, कि सब कुछ ऐसा किया कि जिसमें हम जादा सेदा लोगों तक अपनी बात को पहुचा सकें, जादा सेदा लोगों को ट्रेंड कर पाएं, जादा सेदा लोग सक्षम बन पाएं, एक गाओं में बैठा व्यक्ति, जो दूर दराज के गाओं में बैठा हुआ है, वहाँ बैठे बैठे भी, वो अप अपने mobile phone के जरीए digital marketing को सीखे और सीखने के बाद अपने business में implement करे या as a freelancer काम करे और एक अच्छी income generate करने लगे तो हमने सोचा ऐसा क्या करें तो मेरे जितने भी online webinar जितने भी digital marketing के online courses हुए है जितने भी classes हुई है लगबग 35 classes का पूरा complete course है वो पूरा का पूरा course हमने जब record किया तो हमने decide किया कि हम लोगों को available कराएंगे at a very unbelievable nominal cost एक ऐसी cost जिसको हर student का एक छोटे-छोटा बच्चा भी इसको afford कर पाए तो हमने हमारी अपनी खुद की app develop की और आज मैं आपको यह बात कहना चाहता हूं कि उस app पर आप 100 से ज्यादा free videos देख सकते हैं उस app पर आप business के बारे में सीख सकते हैं आप import export के बारे में सीख सकते हैं उसमें आप share market के बारे में सीख सकते हैं sales and marketing के बारे में सीख सकते हैं business promotion के बारे में सीख सकते हैं और सबसे important आप यह सारे videos free of cost सीख सकते हैं देख सकते हैं और समझ सकते हैं और अपने life में implement कर सकते हैं और जब आ करते हैं हमारी offline classes में जिसकी 25,000 फी होती है online classes में वो आपको सिर्फ 3000 रुपे में मेरे app पर मिल सकता है और ये offer केवल और केवल अगले 7 दिन तक रहने वाली है मतलब 7 दिन बाद हम इस offer को cancel करके उसकी fee बढ़ा कर वापस 25,000 कर देंगे इसलिए मेरे request है कि आप Google Play Store पर जाएं और Google Play Store से app डाउनलोड करें और app डाउनलोड करने के बाद पहले कुछ एक free videos देखें और उसके बाद में आप उस course को purchase कर सकते हैं अगर आपको लगता है कि वो course मुझे करना है वहाँ पर दो important चीज़े मैंने specially वहाँ पर डाली हुई है अभी अगर आप एक YouTuber बनना चाहते हैं आप YouTube platform से पैसा कमाना चाहते हैं तो आपके लिए वीडियो editing का एक software क्योंकि आज वीडियो editing बना लूँगा पर editing कैसे करूँगा तो वीडियो editing का professional software वहाँ पर दिया हुआ है उसका complete training आप इसको सीखेंगे तो पहले दिन से ही आप YouTube पर काम करना शुरू कर पाएंगे और अच्छा पैसा कमाना शुरू कर देंगे दूसरा जो important बात है वह creative designing यह बड़ा typical task होता है हर व्यक्ति के लिए हम creative कैसे बनाएं अच्छे ग्राफिक्स कैसे बनाएं अच्छे अगर मैं वीडियो एडिटिंग कोर्स की बात करूं तो उसकी फीव है 25,000 और यही बात अगर मैं creative designing की बात करूं तो उसकी फीव है 25,000 मतलब वन लाक रूपी का जो package है वह आप अवेल कर सकते हैं सिर्फ 3000 रूपी में मेरे यूट मेरे जो प्लेटफॉर्म है डाट इस अप अन गूगल प्ले स्टोर डॉक्टर अमित महिश्वरी आपर यह सारी training available है और important बात जब आप physical class में भी आते हैं आप offline class में भी आते हैं तो एक class में टॉपिक को सपोज कुछ रह गया चूट गया या आपकी class मिस हो गई तो आप उस opportunity को मिस कर जाते हैं या वो chapter यह आपका छूट जाता है लेकिन हमने इस बात को भी यहां पर ध्यान में रखा आप हमारे app पर उस app को जब आप download कर लेंगे वीडियो को भी हमारा course purchase करेंगे तो आप एक वीडियो को आठ बार access कर सकते हैं सपोज internet नहीं आ रहा है तो आप हमारी app पर उस वीडियो को download कर सकते हैं internet हो या ना हो आप कभी भी घर बैटका राम से उसको देख सकते हैं क्योंकि मैंने यह problem देखी है कि दूर दूरा जह लाके में जो लोग रहते हैं गाउं में रहते हैं कस्वे में रहते हैं तालुका में रहते हैं ऐसी जगह रहते हैं जहां 24 गंटे में 5-5-6 गंटे लाइट आती है internet तभी चल पाता है या internet बहुत slow speed हो जाता है जब उनको internet की facility मिले लाइट मिले तभी वीडियो को डाउनलोड कर लें और हमारी उस app में उसको offline भी देख सकते हैं मैं अपनी टीम से बात कर रहा था कि सर कोई वीडियो देख रहा है कोई question उसके मन में आता है तो आप live chat का option भी है तो आप live chat में अपना question लिखकर उसका जवाब हमसे ले सकते हैं course भी कर सकते हैं अपने physical जो आपके माइन में questions है वो भी आप पूछ सकते हैं live भी मुझसे मिल सकते हैं वीडियो editing भी सकते हैं creative designing भी सकते हैं उसके साथ में आप सको certificate भी मिलेगा जो offline classes का मिलता है और important बात कि 24 गंटे के अंदर जो लोग उस पर register कर लेंगे और वो course purchase कर ले किया है तो मिलते हैं बहुत जल्दी हमारे next वीडियो में स्वस्त रहें मस्त रहें मैं डॉक्टर अमित्माईश्वरी आपके सुनरे वविश्य की कामना करता हूं जै हिंद जै भारत